हेलो एवरीवन, मैं रजनीश और स्वागत है आपका मेरे चैनल LearnWithRajnish पे। आज के इस क्लास में हम लोग सीखने वाले हैं कि कैसे हम लोग Paytm payment gateway को अपने वेबसाइट में इंटीग्रेट करेंगे P H P programming language के हेल्प से। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी मैं वीडियोस अपलोड करूँ वो आपको मिल सके। और Razorpay payment gateway integration in P H P, इसके ऊपर भी मेरा एक वीडियो है, अगर आप इसे नहीं देखे हैं तो आप इसे देखें। यहाँ से भी आपको बहुत सारा कॉन्सेप्ट मिलेगा, यहाँ से भी आपको आइडिया मिलेगा कि payment gateway जो है वो किस तरीके से काम करता है। इसके वर्कफ्लो को समझना बहुत ज़रूरी है। इससे क्या होगा कि आप किसी भी तरह के payment gateway को अपने वेबसाइट में आप इंटीग्रेट कर सकते हैं, बहुत ही आसान हो जाएगा आपके लिए फिर ये। क्लियर? तो मैं अब आ जाता हूँ सीधा इस पेज पे। मैंने एक छोटा सा पेज बनाया है जहाँ पर मैं आपको एक ट्रांजैक्शन करके दिखाऊंगा। पहले मैं आपको एक डेमो दिखा देता हूँ। जैसे कि उसके पहले यहाँ पे कुछ डिटेल्स है, मैं इन्हें डिलीट कर देता हूँ। ओके, एकदम ब्लैंक टेबल है ये। वेट, मैंने इसे डिलीट नहीं किया, अब डिलीट हो गया। और ये बिल्कुल ब्लैंक एक टेबल है। अब मैं यहाँ पर चलूँगा, कुछ Email-Id यहाँ पर डाल देते हैं ये। ओके, तो ये जो मेरे पास पेज आया है ये पेज paytm से आया है, क्योंकि मैंने paytm को एक रिक्वेस्ट किया, इनक्रिप्टेड फॉर्म में रिक्वेस्ट जाएगा और paytm आपको एक रिस्पॉन्स दे देगा, बोलेगा आप एक ऑथराइज्ड मर्चेंट हो। ठीक है, तो मैं आपको ये पेज दे देता हूँ। इस पेज से आपका क्लाइंट मतलब कस्टमर ट्रांजैक्शन कर सकता है। कस्टमर यहाँ पे नेट बैंकिंग को चूज़ किया, पंजाब नेशनल बैंक, कस्टमर का पंजाब नेशनल बैंक में अकाउंट है। तो पे रुपीज़ वन हंड्रेड, जैसे वो इस पर क्लिक करेगा ये रिक्वेस्ट फिर से जाएगा paytm से होते हुए बैंक के पास। बैंक देखेगा कि आईडी पासवर्ड यूज़र ने सब सही डाला। लाइक यहाँ पर तो टेस्टिंग मोड में काम हो रहा है, तो टेस्टिंग मोड में काम हो रहा है तो आप यहाँ पर रियल आईडी पासवर्ड तो डालेंगे नहीं, क्योंकि यहाँ पर सब कुछ टेस्टिंग मोड में हो रहा है। तो इस स्टेप के बाद आपका सेम चीज़ वही होगा, आप आईडी पासवर्ड डालेंगे, आपका ट्रांजैक्शन अगर सक्सेस हुआ तो आपको एक रिस्पॉन्स सक्सेसफुल मिलेगा। तो यहाँ पर हम इस बटन पे क्लिक कर रहे हैं और इस बटन पे जैसे हम क्लिक किए तो यहाँ पर देखिए हमें एक रिस्पॉन्स मिला। ये रिस्पॉन्स जो है ये paytm के थ्रू मिल रहा है, paytm हमें ये रिस्पॉन्स दे रहा है और ये पूरा रिस्पॉन्स का डेटा है, जहाँ पर order I D, merchant I D, transaction I D, transaction amount मतलब कितने का परचेसिंग हुआ है, पेमेंट मोड क्या है, करेंसी I N R ही रहेगा हमेशा क्योंकि ये इंडिया में ही काम करता है, सिर्फ ट्रांजैक्शन का डेट, ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हुआ है कि नहीं, कौन सा बैंक में ट्रांजैक्शन हुआ है, ये सारा डिटेल आपको, और ये है चेकसम, तो ये सारा डिटेल जो है ये डिटेल आपको प्रोवाइड करेगा paytm. और ये जो मैसेज है ये मैसेज मैंने ड्रॉप किया है, ऑर्डर प्लेस सक्सेसफुली। आप इस पूरे पेज को अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। क्लियर? तो चलिए अब यहाँ पे मैं दिखाता हूँ कि जो मैंने ऑर्डर प्लेस किया है, तो ये देखिए परचेस करके एक टेबल है, payment gateway जो है वो डेटाबेस का नाम है। इस टेबल परचेस के अंदर ये डिटेल जाके लोड हो गया। क्लियर?
यहाँ पर जो कस्टमर आईडी है वो एक बस डमी कस्टमर आईडी मैंने ले लिया है, आप लोग ये नहीं लेंगे। आप अपने हिसाब से जो यूज़र लॉगिन करेगा, जो उसकी आईडी होगी, वो आईडी जो होगा वो कस्टमर आईडी का काम करेगा। तो अब मैं आप लोगों को यहाँ पर सबसे पहला चीज़, ये स्टेप वन में क्या करेंगे हम लोग, ये डिज़ाइन बनाएंगे। और ये इसका ऑलरेडी मेरे पास कोड पड़ा हुआ है डिज़ाइनिंग के लिए, तो हम लोग यहाँ पर अब लिखने वाले नहीं है, सिंपली कोड को मैं कॉपी पेस्ट करूँगा और ये डिज़ाइन मुझे मिल जाएगा। जो सेकंड स्टेप है वो है आपके पास मर्चेंट आईडी और मर्चेंट की होना चाहिए। अगर वो नहीं है तो आप Paytm payment gateway को अपने वेबसाइट में इंटीग्रेट नहीं कर सकते हैं। तो ये मर्चेंट आईडी और मर्चेंट की को लेने से पहले हम लोग फटाफट पहले ये पेज बना लेते हैं। तो चलता हूँ मैं ट्रिपल डब्ल्यू के अंदर, लोकल डिस्क सी के अंदर, यानी कि वैम सिक्सटी फोर के अंदर हम ट्रिपल डब्ल्यू में जाएंगे। यहाँ पर जाकर एक फोल्डर मैं क्रिएट करूँगा। फोल्डर का नाम नाम मैं देता हूँ Paytm I N T integration I N T G R. Okay, तो ये फोल्डर का नाम है। अब इस फोल्डर को मैं ओपन विथ कोड करूँगा, डन। और यहाँ पर सिंपली जाके मुझे एक डिज़ाइन बनाना है, तो अब मैं एक पेज बनाता हूँ यहाँ पे index dot index dot P H P. ये पेज मेरा ओके, थोड़ा सा समय ले रहा है क्रिएट होने में। तब तक मैं क्या करता हूँ, यहाँ से जो डिज़ाइन का कोड है मैं इसे कॉपी कर ले रहा हूँ और फिर आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर दूँगा। फाइल क्रिएट होने में इतना समय तो नहीं लगना चाहिए। ओके, तो ये मेरा पेस्ट कर दिया मैंने कोड को, सेव। अब मैं इसे रन कराता हूँ। तो local host Paytm I N T G R, यहाँ पर इमेज नहीं आ रहा है, कोई बात नहीं, इमेज मैं यहाँ से उठा ले रहा हूँ। तो वेट, मेरा इमेज कहाँ गया, ये है मेरा इमेज, ठीक है। तो ये इमेज मैं यहाँ से, वेट, ये ठीक है। अब मेरा इमेज आ गया मेरे प्रोजेक्ट के अंदर। तो मैं यहाँ पर इसे रिफ्रेश करता हूँ तो ये मुझे इमेज मिल गया, डन। ओके, अब मैं अगर बाय now पे क्लिक करूँगा तो मेरा रिक्वेस्ट जाना चाहिए कहाँ पे, paytm के पास। paytm के पास मेरा रिक्वेस्ट कैसे जाएगा, मेरे पास मर्चेंट आईडी और मर्चेंट की होना चाहिए और उसको हम इस्तेमाल करेंगे अपने इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के अंदर यहाँ पर।
तो चलिए सबसे पहला काम मतलब अब जो करने वाले हैं हम लोग वो है developer dot paytm dot com यहाँ पर विजिट करेंगे। यहाँ पर जाकर मैं लॉगिन डायरेक्टली कर सकता हूँ क्योंकि मेरे पास तो आईडी पासवर्ड है, मैं डायरेक्टली लॉगिन कर सकता हूँ। मेरे पास मर्चेंट आईडी और मर्चेंट की भी है, बट मैं आपको यहाँ पर ये भी सिखा देता हूँ कि कैसे आप अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे। तो ये तो यहाँ पर सीधा हम लोग आ गए हैं क्रिएट अकाउंट वाले सेक्शन में, जहाँ पर यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर प्रोवाइड करूँगा और साथ ही साथ यहाँ पर मोबाइल नंबर देने के पासवर्ड देना। तो ये Email-Id मैं अपना प्रोवाइड कर दिया। पासवर्ड यहाँ पर, तो ये पासवर्ड एंटर करने के बाद ये send verification O T P, O T P आएगा मेरे मोबाइल नंबर पे, वो ओ टी पी मुझे यहाँ पे डालना होगा। तो वो ओ टी पी मैं यहाँ पे प्रोवाइड करके कर लूँगा। तो जैसे ही मैं यहाँ पे क्रिएट ओ टी पी डालने के बाद क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करूँगा तो मेरा ये पेज आ जाएगा डैशबोर्ड। यहाँ पर जाकर मैं सिंपली नीचे में आप देख रहे होंगे यहाँ पर get test keys, get test keys पे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो भी एपीआई कीज़ होगा वो आपको मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए ऊपर में दिखा रहा है your test A P I credentials, आप देखे होंगे वहाँ पे। तो यहाँ पर जनरेट now पे मैं अगर अभी क्लिक करता हूँ तो request already submitted for this solution. तो कभी कभी ऐसा होता है कि एपीआई कीज़ जो है वो इमीडिएटली नहीं आते, तो मैं हम कुछ देर के बाद मैं फिर से यहाँ पे देखिए उसी आईडी और पासवर्ड से, मतलब मोबाइल नंबर और पासवर्ड डाल के मैं यहाँ पे साइन इन कर रहा हूँ। और कुछ देर के बाद, मतलब आठ मिनट दस मिनट, कभी कभी इमीडिएटली आता है, कभी कभी दस पंद्रह मिनट लगता है, तो वो आपको एपीआई कीज़ प्रोवाइड करता है paytm. तो यहाँ पर मैं ये पासवर्ड डाल के ये साइन इन पे क्लिक किया मैंने। ये काम मैंने किया कुछ देर के बाद, और उसके बाद सिंपली गेट टेस्ट की में गया मैं, और ये देखिए टेस्ट एपीआई डिटेल्स है। ठीक है, इसी से हमको अपना काम करना है क्योंकि यहाँ पर हम लोग टेस्ट मोड में काम करेंगे। और मैं अभी यहाँ के लिए फ़िलहाल लॉगआउट कर रहा हूँ। क्रिएट अकाउंट आपको यहाँ पे क्लिक करना है। ओके, तो अकाउंट हमने क्रिएट कर लिया। वापस मैं इसी पेज में आ जाता हूँ। ठीक है, और इस पेज में आने के बाद यहाँ पर मैं जो इस्तेमाल करूँगा, ये जो मैंने अभी नया एपीआई कीज़ जनरेट किया था मर्चेंट की और मर्चेंट आईडी, उसे ना यूज़ करके मैं अपना पुराना मर्चेंट आईडी और मर्चेंट की इस्तेमाल करूँगा। तो मैंने लॉगिन पे क्लिक किया।
लॉगिन पे क्लिक करने के बाद ये हम यहाँ पे साइन इन करने जा रहे हैं और साइन इन, ओके, ये मेरा मोबाइल नंबर और फ़ोन पासवर्ड, और ये मैं यहाँ पर साइन इन कर रहा हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपका ये डैशबोर्ड खुल गया। इसमें आपको बोलेगा activate account for website and app. ये तब जब आपको प्रोडक्शन पे काम करना है, ठीक है। तो आप यहाँ पर जाओगे, यहाँ पर अपना सब बिजनेस का इंफॉर्मेशन दोगे, जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, आपका बैंक डिटेल्स, वो सब देकर आपको यहाँ पर रजिस्टर करना पड़ेगा। बट हम लोग यहाँ पर टेस्ट मोड में काम कर रहे हैं, तो हम यहाँ पर क्लिक कर दिए जहाँ पर लिखा था टेस्ट डेटा ऑन, हो गया। अब ये जो लेफ्ट साइड में जो दिख रहा है, आपको यहाँ जाना है और सीधा डेवलपर सेटिंग्स में जाना है और ए पी आई कीज़ पे क्लिक करना है। आप जैसे ए पी आई की पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर test data details, test A P I details, यहाँ पर आप देख सकते हैं टेस्ट मर्चेंट I D जो हमें लगेगा, और ये टेस्ट मर्चेंट की ये हम यूज़ करने वाले हैं। ये दोनों यूज़ करेंगे। मर्चेंट I D जो है उससे आप यूनिकली आइडेंटिफाई होते हो, यानी मर्चेंट जो है वो यूनिकली आइडेंटिफाई होता है। मर्चेंट कौन है, जैसे कि मान लीजिए मैं अपनी वेबसाइट बनाना चाहता हूँ तो मैं मर्चेंट हूँ, और ये जो मर्चेंट की है इससे इंक्रिप्शन का काम होगा, तो ये बहुत ही सिक्योर्ड और सेफ होना चाहिए, इसे आपको किसी के संग शेयर नहीं करना है। और ये है प्रोडक्शन ए पी आई डिटेल्स, क्योंकि हम लोग प्रोडक्शन में काम नहीं कर रहे हैं इसलिए प्रोडक्शन ए पी आई डिटेल्स यहाँ पर कुछ भी नहीं है। ओके, लेकिन याद रखिए दोनों में काम सेम होता है, कोई डिफरेंस नहीं है इसमें। ओके, तो हम यहाँ पर ये मर्चेंट I D और मर्चेंट की का इस्तेमाल करेंगे अपना आगे का टास्क करने के लिए। अब इसमें आपको मैं कुछ चीज़ें चीज़ें दिखाता हूँ, लिंक जो इंपॉर्टेंट है, जैसे टेस्ट डॉक्यूमेंटेशन, टेस्टिंग डॉक्यूमेंटेशन, मतलब आप अपना जब टेस्ट मोड में टेस्टिंग करना चाहेंगे तो आपके पास कुछ टेस्ट क्रेडेंशियल्स होना चाहिए, तो वो आपको यहाँ से मिल जाएगा। ठीक है, तो फिलहाल इसे हम ओपन रहने देते हैं। और ये है आपका डेवलपर integeration गाइड। अगर आपको कुछ अपने आप को गाइड करना है, करवाना है, तो आप यहाँ पर जाइएगा और गेटिंग स्टार्टेड पर क्लिक करिएगा, और यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सब स्टार्ट बिल्डिंग विथ paytm, यहाँ पे सब कुछ स्टेप्स दिया हुआ है। मर्चेंट आईडी क्या है, मर्चेंट की क्या है। ओके, आप जो भी रिक्वेस्ट करते हो उसको ये इनक्रिप्टेड फॉर्म में सेंड करता है रिक्वेस्ट को, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट की होता है। ये सारे डिटेल्स यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। और ये एक लिंक है वेबसाइट, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ जाकर आपको देखिए एक वीडियो दिखा रहा है जहाँ पर कोई डेमो वीडियो है जो प्रोसेस को समझा रहा है। और ये सारे ओवरव्यू ऑफ पेमेंट प्रोसेसिंग यहाँ पर दिया हुआ है, ये आप पढ़ सकते हैं। ये जो मर्चेंट आईडी, ट्रांजैक्शन आईडी जो मैंने आपको डेमो में दिखाया था, ये सारे डिटेल्स यहाँ पर देखिए दिए हुए हैं। इनके बारे में अगर आपको कुछ पढ़ना है तो आप यहाँ से काफ़ी कुछ जान सकते हैं। क्लियर? तो आप इसे ज़रूर रीड करिएगा अगर आपको डेप्थ में चीज़ों को समझना है तो। ये फ़िलहाल मैं इसे बंद कर दे रहा हूँ, हमें अब ये नहीं लगेगा।
और इसे भी मैं क्लोज़ कर दे रहा हूँ। अब सिंपली हमारा काम क्या है, हमारे पास तो ये चीज़ है और क्या merchant I D and merchant key. अब हम क्या करेंगे, हमें चाहिए ए पी आई। तो वो ए पी आई जो है मैंने ऑलरेडी अपने गिटहब अकाउंट पे अपलोड कर रखा है, तो ताकि मुझे ईजिली मैं एक्सेस कर सकूँ उसे। तो यहाँ पर आपको सिंपली ये गिटहब लिंक पे आपको विज़िट करना है और ये डाउनलोड करना है। ये जो फाइल है ये ऑलरेडी इंटरनेट में अवेलेबल है, वहाँ से मैंने रिट्रीव करके इधर में डाल दिया मैंने, क्लियर। और उसके बाद आपको क्या करना है ये मैं आपको बताता हूँ। इसे सिंपली सेव करना है। सेव करने के बाद मैं जाऊँगा इधर शो इन फोल्डर, यहाँ जाके इसे सिंपली कट करूँगा और अपने प्रोजेक्ट में डाल दूँगा। मेरा प्रोजेक्ट कहाँ पर है भाई, मेरा प्रोजेक्ट है ये इधर, इधर में मैंने इसे पेस्ट कर दिया और यहाँ पर हम इसे अनजिप करेंगे। तो ये मैंने इधर में कर दिया अनजिप और इसे मैंने कर दिया डिलीट। अब इधर जाएंगे और इसको पूरा हम कॉपी कर रहे हैं, बैक हुए और इधर में मैंने इसे, ये देखिए मैंने इसे पेस्ट कर दिया। ओके, लगता है कॉपी नहीं हुआ सही से। ये मैंने यहाँ पे कॉपी किया और इधर मैंने पेस्ट कर दिया और ये फोल्डर को मैंने यहाँ से डिलीट कर दिया। Okay done. वापस हम अपना वी एस कोड ओपन कर रहे हैं। ओके, अब मेरे वी एस कोड में पहले से ज़्यादा P H P files यहाँ पे दिखाई दे रही हैं और ये लाइब्रेरी जो है इसके अंदर दो फाइल है, कॉन्फ़िगरेशन मतलब config underscore Paytm dot P H P, मैं इसे ओपन करूँगा, आपको भी बिल्कुल ऐसे ही करना है, ठीक है। इसे ओपन करके आपको कुछ कॉन्फ़िगरेशन करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा यहाँ पर, ये देखिए कुछ वेरिएबल्स उन्होंने डिफाइन कर दिया है। यहाँ पर paytm एनवायरनमेंट क्या है, टेस्ट, और यहाँ पर ऑप्शन में प्रोडक्शन मोड भी है। तो प्रोडक्शन मोड मतलब प्रोडक्शन एनवायरनमेंट में अगर आप काम करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको पी आर ओ डी लिखना पड़ेगा। आपको यहाँ पे मर्चेंट की और मर्चेंट I D provide करना है। तो मर्चेंट की और मर्चेंट I D मैं इसे बंद कर देता हूँ, ये इधर से मिल जाएगा। यहाँ से मैंने इसे कॉपी किया और मर्चेंट आईडी को मैंने इधर में पेस्ट कर दिया। अब मुझे चाहिए क्या, मर्चेंट की, तो मर्चेंट की भी मुझे यहाँ से मिल गया और ये मैंने इधर में डाल दिया। इसे बहुत समझने का आपको ज़रूरत नहीं है, सिंपली जो जो मैं कर रहा हूँ बस आपको उसे करते जाना है। यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ वेब, और कॉल बैक you R L क्या होगा, कॉल बैक you R L का मतलब जब सब ट्रांजेक्शन आपका हो जाएगा तो रिस्पॉन्स में आपको एक पेज मिलना चाहिए। तो वो पेज क्या होगा, तो वो पेज देखिए ये है page P G response dot P H P, ठीक है। तो P G response dot P H P का यू आर एल मैं यहाँ पे डाल दूंगा तो वो मुझे यहाँ से मिल जाएगा। मैं इसे यहाँ से कॉपी कर ले रहा हूँ और ये क्योंकि मेरा प्रोजेक्ट जो है इसी फोल्डर के अंदर है, तो अब मुझे इस फोल्डर को टारगेट करके पी जी रेस्पॉन्स response dot P H P, ठीक है। तो ये जो कॉल बैक you R L है, अब ये हम अपने किसी भी दूसरे P H P file में यूज़ कर सकते हैं। सिंपली हमें बस इस पर्टिकुलर फाइल कॉन्फ़िग फाइल को इंपोर्ट करना होगा अपने दूसरे P H P file के अंदर। आगे में यहाँ पर कुछ क्वेरीज हैं, मतलब कुछ वेरिएबल्स डिक्लेयर हैं, जैसे paytm ट्रांजैक्शन you R L, ये बहुत इंपॉर्टेंट you R L है। इसी यू आर एल के ऊपर, इसी यू आर एल पे आपका सारा ट्रांजैक्शन का प्रोसेस होता है, ठीक है ना। तो प्रोडक्शन मोड के लिए यहाँ पर अलग कंडीशन डाला हुआ है फिलहाल, और ये नीचे में वो वेरिएबल्स को उन्होंने डिफाइन कर दिया है, ठीक है, कि Paytm टेक ट्रांजैक्शन you R L को हम अपने किसी दूसरे फाइल में Paytm ट्रांजैक्शन you R L नाम से एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपली कांस्टेंट डिफाइन कर दिया गया है। तो अब हमें क्या करना है, अब यहाँ पर कुछ पेजेस हैं, जैसे कि देखिए ट्रांजैक्शन टेस्ट, मैं फ़िलहाल इसका बिल्कुल यूज़ नहीं करने वाला हूँ, इसको मैं अवॉइड कर रहा हूँ, आप लोग इसको अवॉइड करिएगा। आपका पेज है सिंपली ये वाला इंडेक्स, ठीक है। अब मैं index dot P H P में आ जाता हूँ। अब मैं आपको बताऊँगा ये कि अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो कुछ भी नहीं होगा। सपोज कर लीजिए मैंने यहाँ पे Email-Id डाला और फ़ोन नंबर डाला, मैंने क्लिक किया, कुछ हुआ? कुछ भी नहीं हुआ। मुझे रिक्वेस्ट कहाँ पे भेजना है? paytm के पास। ओके, तो मैं अपने प्रोजेक्ट में आ जाता हूँ, मैं फॉर्म में चलता हूँ कि जब मैं बटन पे क्लिक कर रहा हूँ, बाई now पे जब मैं क्लिक कर रहा हूँ तो कुछ एक्शन क्यों नहीं हो रहा है। तो एक्शन में क्या डालेंगे यहाँ पर, जिससे कि हमारा रिक्वेस्ट जाए paytm के पास, तो वो काम करेगा आपका ये वाला page, page redirect dot P H P. तो पीजी पेज को मैं यहाँ पर पीजी को मैं यहाँ पे पेज पढ़ रहा हूँ, तो redirect dot P H P, तो P G redirect dot P H P में जाके आपको थोड़ा सा चेंजेस करना होगा। वो चेंजेस इसलिए करना पड़ रहा है क्योंकि इस फॉर्म के अंदर जो मैंने इनपुट टाइप इस्तेमाल किया है उस उन सब में नाम जो है थोड़ा अलग अलग है। अगर P G redirect dot P H P को मैं ओपन करूं तो यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर लाइन नंबर सिक्स और सेवन में यहाँ पर देखिए config Paytm dot P H P, encryption decryption Paytm dot P H P, दो फाइल्स को उसने इंक्लूड कर मतलब इंपोर्ट कर लिया है सिंपल भाषा में। ये इस लाइब्रेरी के अंदर है। ये in encryption decryption Paytm dot P H P जो है इसके अंदर आपका सारा फंक्शन अवेलेबल है कि किस तरह से इंक्रिप्शन करना है, किस तरह से डिस्क्रिप्शन करना है। इसे get check get check sum from array, ये फंक्शन को हम इस्तेमाल करेंगे डेटा को इंक्रिप्ट करने के लिए। तो ये सब इसी फाइल के अंदर प्रेजेंट है। तो चलिए अब इसका और कोई काम नहीं है। अब सिंपली मुझे यहाँ पर तो मैंने लिख दिया P G redirect dot P H P, तो मैं अब P G redirect dot P H P को ओपन करूँगा और अपने हिसाब से थोड़ा सा इसे कस्टमाइज़ करूँगा। तो यहाँ पर देखिए पहले से ये सब कोड लिखा हुआ है, तो मुझे अब यहाँ पे ध्यान देना है कि डॉलर पोस्ट के अंदर जो चीज़ें लिखी हुई हैं वो सब सही नाम है कि नहीं। जैसे यहाँ पे कैपिटल ऑर्डर आईडी दिया हुआ है, बट मैं यहाँ पे कैपिटल ऑर्डर आईडी नहीं दे सकता क्योंकि मेरा जो ऑर्डर आईडी है यहाँ पर देखिए ये input type hidden order I D, अब ये ऑर्डर आईडी मतलब जो भी हम बाय now करेंगे वो एक ऑर्डर आईडी हमें क्रिएट करना है। तो ऑर्डर आईडी के लिए यहाँ पर वैल्यू दिया हुआ है जो वो रैंडम है, एक रैंड फंक्शन को कॉल किया गया है जो एक रेंज के अंदर का वैल्यू रिटर्न करेगा, ओ आर डी एस के साथ कॉन्कैट हो जाएगा, ठीक है। Email-Id यहाँ पर देखिए, ये भी आपका Email-Id और फ़ोन नंबर, ये तो हिडन नहीं है, ये आप अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं बिल्कुल। तो मैं आपको बताऊंगा जो उसमें क्या करना है। देखिए तो पीजी रीडायरेक्ट में हम गए, ऑर्डर आईडी में यहाँ पर मेरा स्मॉल लेटर में ऑर्डर आईडी है, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया ऑर्डर आईडी। जैसे मैं कर रहा हूँ बिल्कुल वैसे ही करना है आपको। अच्छा, कस्टमर आईडी करके इस फॉर्म में कोई कस्टमर आईडी नहीं है, क्योंकि बहुत ही सिंपल सा फॉर्म है, यहाँ पे कोई कस्टमर साइन इन या लॉग इन करके नहीं आ रहा है पेज के ऊपर, ठीक है। तो हम यहाँ पर अभी के लिए एक डमी कस्टमर आईडी ले ले रहे हैं, जो कि आप प्रोडक्शन में जब काम करेंगे तो आप यहाँ पर, या फिर आप कोई कॉलेज का प्रोजेक्ट बनाएंगे तो डेफिनेटली है आप उसमें आपका बहुत सारा पेजेस होगा, तो वहाँ से आप रिट्रीव कर लीजिएगा अपने कस्टमर का आईडी, ठीक है, डन। ओके, इसमें ये जो चीज़ें दी हुई बिल्कुल चेंज नहीं करना है आपको, जैसा है वैसे रहने दीजिएगा। अब ये ट्रांजैक्शन अमाउंट नहीं है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर मैंने लिखा है प्राइस, तो मैं यहाँ पे जाऊँगा और सिंपली प्राइस लिख दूंगा। अच्छा, प्राइस के साथ मुझे क्वांटिटी को मल्टीप्लाई करना होगा, तो मैंने यहाँ पर ये आ, पोस्ट और क्यू एन टी वाई, ये क्वांटिटी का नाम है क्यू एन टी वाई, ठीक है। तो इससे मुझे ट्रांजैक्शन अमाउंट भी मिल गया, ये डिटेल्स मिल गए। ये डिटेल्स को मुझे इस पैरम लिस्ट एरे के अंदर डाल के paytm को सेंड कर देना है, वो भी इनक्रिप्टेड फॉर्म में, ठीक है ना। तो वही काम देखिए यहाँ पे किया गया। पैरम लिस्ट के अंदर उसने एम I D करके एक वेरिएबल लिया और उसके अंदर उसने paytm मर्चेंट आईडी को डाल दिया। ये paytm मर्चेंट आईडी कहाँ से मिल रहा है मुझे? ये मिल रहा है config Paytm dot P H P से, ठीक है ना। फिर ये देखिए order I D, customer I D, सारे डिटेल्स यहाँ पर डाल दिए गए हैं और ये कॉल बैक you R L, सब कुछ डन। अब इस एरे को मुझे इनक्रिप्टेड फॉर्म में सेंड करना है paytm के पास। तो यहाँ पर लाइन नंबर थर्टी सेवन में उसको वो इनक्रिप्ट कर रहा है, ठीक है। और उसके बाद इनक्रिप्ट करने के बाद जो नीचे का पेज है, ठीक है, please do not refresh this page, जो आपको इनिशियली जब मैं आपको डेमो दिखा रहा था वहाँ पे आ रहा था। यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, फॉर्म मेथड पोस्ट एक्शन में क्या लिखा हुआ है, paytm ट्रांजैक्शन यूआरएल। ये वही यूआरएल है जहाँ पर आपका सारा ट्रांजैक्शन का प्रोसेस होगा। ये paytm का, paytm के द्वारा प्रोवाइड किया गया यूआरएल है, ठीक है, जो आपको मिलेगा कहाँ पे, config dot P H P के अंदर paytm, ये यहाँ पर मिलेगा आपको। ये देखिए Paytm transaction U R L, done. तो उसके बाद ये एक्शन होगा कब, यहाँ पर आपको कुछ क्लिक करने का ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली ये हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए लिखा है document dot F one dot submit. Submit क्या होगा, ये सारा डिटेल, जो भी डिटेल है इस फॉर्म के अंदर वो सारा डिटेल सबमिट होगा। डन। तो अब अगर मैं इसे रन कर रहा हूँ तो देखता हूँ मुझे क्या मिलता है रिजल्ट में। चलिए मैं इसे रन कराता हूँ। मुझे यहाँ पर इनिशियली कुछ एरर मिला था, आ, मैं देख नहीं पाया उसे। ओके, तो यहाँ पर जो मुझे मिला है वो है आपका paytm के द्वारा प्रोवाइड किया गया एक पेज। कैसे हुआ ये, जब आपने यहाँ पर बाय now पे क्लिक किया, ठीक है, तो आपका ये वाला जो एक्शन है P G redirect dot P H P ये रन किया, ठीक है, तो ये फाइल के अंदर जो भी कोड लिखा हुआ है वो कोड जो है सीधा जाएगा आपका paytm के पास, और वो भी कहाँ पर, इस यू आर एल में। और ये जो फॉर्म है ये ऑटोमेटिकली सबमिट हो रहा है, हम नहीं कर रहे हैं सबमिट। उसके बाद paytm आपका सारा डिटेल चेक करेगा कि पैरम लिस्ट के अंदर क्या क्या डिटेल है, फिर वो एक रिस्पॉन्स देगा, और वो जो रिस्पॉन्स है वो रिस्पॉन्स ये है। आप यहाँ पर आप कोई भी पेमेंट मोड को चूज़ करिए, जैसे एक्सिस बैंक पे वन हंड्रेड, और यहाँ पर हमें जो पेज मिला वो पेज भी paytm ने प्रोवाइड किया। अभी के लिए क्योंकि ये तो हम लोग सिर्फ टेस्टिंग मोड में काम कर रहे हैं, तो अगर मैं यहाँ पर सपोज करो सक्सेसफुल पे क्लिक किया तो ये रिस्पॉन्स में मुझे ये सारी चीज़ें मिली हैं। और ये कहाँ से मिला है, ये देखिए, ये यू आर एल, ये यू आर एल हमने कहाँ पे प्रोवाइड किया था, ये यू आर एल देखिए यहाँ पर डाला जा रहा है, ये कॉल बैक you R L, और ये call back U R L config के अंदर डिफाइंड है। ये देखिए यहाँ पर कॉल बैक you R L के अंदर हमने क्या लिखा है, ये लिखा है। तो ये जो पेज है, इस पेज को आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ये पेज है कहाँ पे, पीजी रिस्पॉन्स, वो पीजी रिस्पॉन्स जो है वो आपको मिलेगा यहाँ पर, ये है पीजी रिस्पॉन्स, ठीक है ना। तो मैं इसे भी समझा दूंगा आपको, बहुत ही सिंपल सा चीज़ है, ठीक है। तो पहला काम, हमें तो ये सब डिटेल मिल गया, बट ये डिटेल हम डेटाबेस में कैसे सेंड करेंगे। ये तो मान लीजिए मेरा पहले का है, मैं इसे डिलीट कर दे रहा हूँ जब मैं डेमो दिखा रहा था आपको। अब मुझे इसके अंदर डिटेल डालना है, तो ये डिटेल डालने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ। बहुत बार क्या होता है कि जो हमारा जो मेन पेज होता है वहाँ पर हम लोग सेशन क्रिएट करते हैं, ठीक है। सेशन के अंदर हम लोग यूज़र का आईडी डाल देते हैं और भी कुछ डिटेल्स डाल देते हैं। और पेज रिस्पॉन्स जो है ये यहाँ पर क्या होगा आपको मैं बता दे रहा हूँ। इसमें एक थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है जो आप लोग को जानना ज़रूरी है। पीजी रिस्पॉन्स लास्ट वाला पेज है जो कि आपको paytm प्रोवाइड करेगा, ओके। सक्सेस हुआ आपका कि नहीं हुआ वो सब बता देगा यहाँ पे। तो इसके अंदर बेसिकली हो क्या रहा है, इसके अंदर आप ध्यान से देखिएगा तो ये जो लाइन है आपका, ये लाइन, इस लाइन में डॉलर पोस्ट एक एरे है जिसके अंदर सारे सारे डेटा फिलअप करके paytm प्रोवाइड करता है, और हम उसे किस में असाइन कर रहे हैं, पैरम लिस्ट के अंदर।
पैरम लिस्ट के अंदर जाने के बाद उसके बाद ये लाइन में चेकिंग हो रही है कि डॉलर पोस्ट, यहाँ पर देखिए यहाँ पर लिखा है सेंड बाय paytm पेज, ये सब कुछ paytm के द्वारा ही सेंड किया जा रहा है। तो ये जो है डॉलर पोस्ट चेकसम, ये चेक होगा कि सेट है कि नहीं। अगर ये सेट हुआ तो paytm चेकसम के अंदर ये जो भी वैल्यू है चेकसम के चेकसम हैश का, वो इसके अंदर स्टोर हो जाएगा। क्लियर। उसके बाद जो भी डेटा सेंड किया गया है paytm के द्वारा उसे यहाँ पर डिक्रिप्ट किया जा रहा है। ये जो लाइन नंबर अठारह है यहाँ पर उसे डिक्रिप्ट किया जाए। डिक्रिप्ट करते वक्त अगर कोई भी इंफॉर्मेशन में टेम्परिंग नहीं हुआ है या कुछ भी इश्यू नहीं हुआ है तो आपका इस वैलिड चेकसम में ट्रू आएगा, नहीं तो इसके अंदर फॉल्स आएगा। उसके बाद if condition के अंदर यहाँ पर चेक हो रहा है कि अगर वो ट्रू है तो आपको क्या करना है। अगर सब कुछ सही है, सारा ट्रांजेक्शन सही है, तब आपको क्या करना होगा, डेवलपर को क्या करना पड़ेगा, डेवलपर को सिंपली यहाँ पर जाकर डेटा को सबमिट कर देना है डेटाबेस के अंदर, है ना, डेटाबेस के अंदर सबमिट कर देना है। और अगर dollar post status transaction success नहीं आया या टी एक्स एन जो है वो फेलियर हो गया, सब कुछ सही था बट क्योंकि बैंक के संग उसका कम्युनिकेशन सही से नहीं हो पाया तो जो टी एक्स एन है वो सक्सेस नहीं होगा। सपोज करिए यूज़र ने ही पासवर्ड I D गलत डाल दिया कुछ अपने बैंकिंग के समय में या फिर वॉलेट को यूज़ करते समय, तो यहाँ पर ये सक्सेस नहीं आएगा, तो सीधा चला जाएगा एल्स में ट्रांजैक्शन स्टेटस is failure दिखा देगा। फिलहाल अगर ये ट्रू होगा तो दिखाएगा ट्रांजैक्शन स्टेटस is success. और उसके बाद ये कोड रन करेगा। अगर डॉलर पोस्ट के अंदर यहाँ पे अगर डॉलर पोस्ट सेट है और काउंट में वो ज़ीरो से ज़्यादा है तो जितना भी डिटेल है वो सारा डिटेल डॉलर पोस्ट का डिस्प्ले हो गया था, जो आपको ये दिखाई दे रहा है। ये जो आप डेटा देख रहे हैं ये सारा डेटा इस फॉर लूप के द्वारा प्रिंट किया गया। आप चाहें तो इसे हटा सकते हैं, आप चाहें तो इसे एक एक करके अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर अगर सपोज कर लीजिए ये ट्रू नहीं हुआ तो सिंपली इधर जाएगा और दिखाएगा चेक सम मिसमैच्ड, ठीक है। तो process transaction is as suspicious, तो कुछ भी सस्पिशियस हुआ, कुछ भी प्रॉब्लम हुआ तो ये चीज़ जो है फॉल्स हो जाएगा। तो ये सारा डिटेल है। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, अपना कुछ कोड करना है। तो हम यहाँ पर करेंगे क्या, डेटाबेस के अंदर हमको डेटा सेंड करना है। और इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, आप यहाँ पर सेशन को स्टार्ट करके आप अपने पुराने सेशन के डेटा को रिट्रीव नहीं कर सकते हैं इस पेज के अंदर। तो ये आप जब भी करेंगे, सेशन स्टार्ट करेंगे और आप सोचेंगे कि index dot P H P में मैंने सेशन वेरिएबल के अंदर कोई भी डिटेल डाला है तो मैं उसे यहाँ पर एक्सेस कर लूँगा, तो वो नहीं हो पाएगा एक्सेस, ठीक है। तो उसका भी यहाँ पर एक ट्रिक है। आपको करना क्या है कि इनिशियली सबसे पहला काम करते हैं हम लोग एक फाइल बना लेते हैं जल्दी से, connection dot P H P. अब connection dot P H P में मैं कनेक्शन क्रिएट कर देता हूँ जल्दी जल्दी, ओके। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा dollar con my S Q L I और कनेक्ट, कनेक्ट के अंदर मैं लिखूँगा लोकल होस्ट। लोकल होस्ट मेरा port number three three zero eight यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया। पासवर्ड क्या है, root, sorry user I D root है, पासवर्ड कुछ नहीं है। और डेटाबेस का नाम क्या है, payment gateway, ये डेटाबेस का नाम है। ओके, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ not dollar gone, फिर यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा मेरा एको एरर, डन। ये मैं इसको क्लोज कर दे रहा हूँ अभी, और हम चलेंगे सीधा पेज रीडायरेक्ट में, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमें करना क्या है कि simply send data to database, database में हम डेटाबेस सेंड करेंगे, डेटाबेस में हम डेटा सेंड करेंगे। तो कौन सा डेटा सेंड करेंगे, बेसिक डेटा सेंड करेंगे, जैसे कि कस्टमर आईडी, यूज़र आईडी, ठीक है। और ट्रांजैक्शन जो है उसको हम लोग, ट्रांजैक्शन का जो स्टेटस है उसको हम लोग फेलियर भी रख सकते हैं, फेलियर नहीं इनकम्प्लीट रख सकते हैं। तो हम करेंगे क्या, यहाँ पे सिंपली एक क्वेरी लिखेंगे, डॉलर क्वेरी, और क्वेरी के अंदर मैं लिखूंगा आपका इंसर्ट इनटू टेबल का नाम, टेबल का नाम है आपका परचेस, और परचेस में वो सारे कॉलम के नेम मुझे मेंशन करने होंगे जो यहाँ पर दिया हुआ है। तो order I D, customer I D, amount, ये सब लिखना है वहाँ पे। तो चलिए फटाफट लिखता हूँ मैं, इसे छोटा करके थोड़ा लिखूँगा तो ईजिली मैं फटाफट लिख पाऊँगा यहाँ पे। ओके, तो कुछ ज़्यादा ही ऊपर है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ आपका कस्टमर आईडी और ऑर्डर आईडी, और यहाँ पर क्या है, ऑर्डर आईडी है, कस्टमर आईडी, अमाउंट है। तो कस्टमर आईडी जो है वो उसके पहले है मेरा ऑर्डर आईडी, फिर अमाउंट, उसके बाद क्या है order date, payment mode, okay, O R date, payment mode, T X N status, ठीक है, ये हो गया। और ये तो अब वैल्यूज़ को टारगेट करेंगे, मतलब वैल्यूज़ डालेंगे सॉरी, और वैल्यूज़ में क्या आएगा आपका डॉलर ऑर्डर आईडी और कस्टमर आईडी डाल देंगे यहाँ पे, डॉलर कस्टमर आईडी और अमाउंट डाल देंगे यहाँ पे, तो ट्रांजैक्शन अमाउंट और पेमेंट मोड, अभी क्योंकि डिसाइड नहीं हुआ पेमेंट मोड तो इसको ब्लैंक रख देते हैं। Transaction order date, sorry order date blank, इसको भी ब्लैंक रख देते हैं और इसे भी ब्लैंक रहने देते हैं, ठीक है।
अब मुझे क्या करना है, इस क्वेरी को रन करा देना है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे MySQL I query dollar con comma query. Okay, पर मुझे उसके पहले यहाँ पर रिक्वायर वंस में जाके लिखना पड़ेगा, require once C O N N E C T I O N connection dot P H P. ठीक है, डन। अच्छा, my S Q L I query में एरर क्यों दिखा रहा है कि यहाँ पर मैंने सेमी कॉलन नहीं दिया है। डन। अब मैं यहाँ पे लिख दूंगा इफ, अगर सब सही रहा तो यहाँ पे अगर नॉट हो, सही नहीं हुआ अगर, तो जो एरर है वो एरर मैं चाहूँगा कि डिस्प्ले हो जाए, एरर डॉलर वन। ठीक है, ओके। तो एक काम करता हूँ, मैं चेक करता हूँ पहले ये काम कर रहा है कि नहीं। मैं बैक जाता हूँ और यहाँ पे बाय now पे मैंने क्लिक किया। ओके, चलिए मैं डेटाबेस में जाकर डेटाबेस को देखता हूँ कुछ गया है कि नहीं इसके अंदर। तो यहाँ पे कुछ डिटेल गया, देखिए order I D, customer I D, amount, बाकी कुछ भी नहीं गया। और यही वो ऑर्डर आईडी है three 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 one last में देखिए यहाँ पे भी थ्री थ्री वन है। तो यहाँ तक एकदम बढ़िया जा रहा है। लेकिन अगर मैं अब आगे प्रोसीड करता हूँ नेट बैंकिंग पकड़ के ये, तो फिर ये वाला जो पेज है ना, यहाँ पर भी मुझे डिटेल अपडेट करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर आ जाने का मतलब है कि सब कुछ सही सही हो गया है। आपको यहाँ पे क्या करना होगा, सिंपली डेटाबेस को अपडेट कर देना पड़ेगा। तो डेटाबेस को अपडेट मतलब ये जो डेटाबेस है यहाँ पर ऑर्डर डेट, पेमेंट मोड और ट्रांजैक्शन स्टेटस, इसे अपडेट कर देना है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, सिंपली एक क्वेरी लिखेंगे, dollar query equals to update, update purchase, update purchase set, क्या सेट करना है मुझे, कॉलम नेम क्या है, order date, O R date, payment mode. Okay, तो मैं लिखूंगा O R date equals to यहाँ पे डॉलर ऑर्डर। उसके लिए मुझे क्या करना होगा, ये जो पोस्ट है ना, ये पोस्ट, इस पोस्ट से मुझे डेटा फैच करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जाके मैं लिखूँगा डॉलर ऑर्डर डेट। ओके, अब वो मुझे मिल जाएगा यहाँ से पोस्ट। पोस्ट के अंदर मैं क्या डालूँगा, ऑर्डर आपको कैसे पता चलेगा पोस्ट के अंदर मुझे क्या डालना है, तो वो मुझे मालूम चलेगा। मैं ये कर सकता हूँ कि एक बार मैं इसे यहाँ से हटा कर चेक कर लेता हूँ। जैसे मैं अगर ये इसे आगे बढ़ाऊँ तो मुझे पता चल जाएगा। ये देखिए, ये है कॉलम, मतलब वो प्रॉपर्टी और ऑर्डर आईडी, तो मुझे ये चाहिए। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा dollar order I D equals to dollar post और उसके अंदर मैं डाल दूँगा कैपिटल में ऑर्डर आईडी। तो वो मुझे चाहिए। ऑर्डर आईडी नहीं चाहिए था मुझे, मुझे तो वो मिला हुआ है। ऑर्डर डेट, डेट चाहिए, ट्रांजैक्शन डेट, ये डेट चाहिए मुझे। तो मैंने टी एक्स एन लिया, यहाँ से कॉपी किया और इधर मैंने डाल दिया, ठीक है। और इसे स्पेस हटा दीजिएगा आप लोग, कॉपी पेस्ट करते वक्त स्पेस आ गया था। और क्या चाहिए मुझे, स्टेटस चाहिए, तो ये स्टेटस भी मुझे मिल गया यहाँ से। तो मैं लिखूँगा dollar status equals to dollar post, done, status भी मिल गया मुझे। और क्या चाहिए था मुझे, ट्रांजैक्शन स्टेटस तो मिल गया, और पेमेंट मोड भी चाहिए। तो पेमेंट मोड कहाँ से मिलेगा, ये मिलेगा मुझे, ये है पेमेंट मोड, यहाँ से मिलेगा। तो चलिए मैं इसे भी dollar mode, okay, dollar post, और ये मैंने डाल दिया पेमेंट मोड, स्पेस हटा दिया मैंने। तो तीनों डेटा मुझे मिल गया जो मुझे यहाँ पे अपडेट करना होगा। तो अब मैं क्वेरी लिखूंगा अपने यहाँ पे, dollar query equals to update purchase, purchase के अंदर जाके मैं लिखूंगा सेट, सेट में क्या करना है, O R date, O R date equals to, sorry यहाँ पे मैं बाहर में डबल कोट्स करता हूँ, बाहर में डबल कोट्स तो अंदर में सिंगल कोट्स। तो ये डॉलर हो जाएगा मेरा ऑर्डर डेट, इसे चेंज कर देता हूँ, ऑर्डर डेट, तो ये हो गया मेरा ऑर्डर डेट, ठीक है। और क्या चाहिए, कॉमा दे के लिखना पड़ेगा, कॉमा मेरा और क्या है, ट्रांजैक्शन स्टेटस, सॉरी यहाँ पर पेमेंट मोड और ट्रांजैक्शन स्टेटस। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा payment, payment mode equals to dollar mode, और फिर क्या लिखना है, T X N S T A T U S status, ओके, ये मैंने डाल दिया यहाँ पे डॉलर स्टेटस, बट यहाँ पे कंडीशन भी देना होगा वेयर, कहाँ पे, जिसका order I D, order I D, order I D, ये ऑर्डर आईडी है। तो आप इस पर्टिकुलर कंडीशन को जो मैं यहाँ पे दे रहा हूँ अपने हिसाब से आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा डॉलर, डायरेक्टली मैं लिख दे रहा हूँ डॉलर पोस्ट। बेटर ये होगा कि मैं इसे यहाँ ले लेता हूँ, ईजी रहेगा आप लोग के लिए। Dollar order I D equals to dollar post और यहाँ पे होगा कैपिटल में ऑर्डर आईडी, ठीक है। तो अब मुझे क्या करना है, इसे यहाँ पे डाल देना, तो इसे हटा के डॉलर ऑर्डर आईडी, डन, ये सेमीकोलन। तो ये मैंने अपडेट का एक क्वेरी लिख दिया। अब मुझे इस क्वेरी को रन कराना होगा, तो मैं सिंपली लिख दूंगा my S Q L I और ये हो गया मेरा क्वेरी। क्वेरी में मैं डाल दूंगा dollar con and dollar query, ठीक है। ओके, if के अंदर डाल देते हैं, if not, अगर ऐसा नहीं होता है, सपोज करो अगर ये क्वेरी रन नहीं किया तो जो भी एरर होगा वो एरर हम एको कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया my S Q L I error और इसके अंदर पास कर दिया डॉलर कॉन, ठीक है। और उसके बाद फिर ये वाला पार्ट रन कर जाएगा, तो इस वाले पार्ट को हम स्किप कर स्किप भी कर सकते हैं इसे आराम से। तो मैं अब क्या करूँगा, सिंपली एक बार इसे रन कराते हैं पूरा। तो मैं बैक जाता हूँ एक बार और मैं इसे डिलीट कर देता हूँ। Okay, refresh, back, back, refresh, email I D, phone number, please do not refresh this page, net banking, this this. अभी यहाँ पर मैंने क्लिक किया तो इतना सारा एरर आ रहा है। Okay, transaction status is success, actually data चला गया होगा, लेकिन गड़बड़ी कहाँ पे हुई है, इधर में, यहाँ पर गड़बड़ी हुई है। ये बोल रहा है undefined variable con, line number thirty three में। तो लाइन नंबर थर्टी थ्री में अनडिफाइंड वेरिएबल डॉलर कॉन, क्योंकि मैंने यहाँ पर उस पेज को इंक्लूड नहीं किया। तो रिक्वायर वंस, यहाँ पे मैं क्या लिखूँगा, connection, connection dot P H P, done. चलिए मैं इसे एक बार बैक करता हूँ और फिर से रिफ्रेश करता हूँ पूरा, और यहाँ पे मैं इसे एक बार डिलीट कर देता हूँ ताकि आप लोग को अच्छे से समझ में आए। तो ये और ये मैंने क्लिक किया, तीन सौ रुपये मुझे पे करना है, नेट बैंकिंग, और होपफुली इस बार हो जाना चाहिए। Okay, transaction status is success, और ये मेरे को पूरा डिटेल मिल गया, डन। चलिए मैं यहाँ पे देखता हूँ, तो यहाँ पर मेरा डिटेल डेटाबेस में भी आ गया। अब ये जो डिटेल है ना, इस डिटेल को आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। क्या करना होगा आपको, सिंपली मैं बता देता हूँ। ये जो पर्टिकुलर लूप है आप इसे हटा दीजिएगा, या फिर आप इसमें से कोई सेलेक्टिव चीज़ डिस्प्ले करिएगा, ठीक है। और यहाँ पर आप बढ़िया सा कोई एच टी एम एल का कोड भी लिख सकते हैं, ठीक है। या फिर आप यहाँ से सबमिट करने के बाद, जैसे अगर ये कंडीशन मान लीजिए, जैसे ये तो जब ट्रू हो जाएगा तो ऑब्वियस सा बात है ये वाला पार्ट रन नहीं करेगा, जब ये फॉल्स होगा तभी ये रन करेगा। तो आप इसका एल्स लिख दीजिएगा, और एल्स में जाकर आप एक पर्टिकुलर पेज मतलब हेडर फंक्शन को कॉल करके आप वहाँ पे एक लोकेशन दे दीजिएगा। तो आप बहुत कुछ यहाँ पर कर सकते हैं। तो ये था सब डिटेल Paytm payment gateway को आप कैसे इंटीग्रेट करेंगे अपने वेबसाइट में, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने वो सारे इन्फॉर्मेशन दिए जो आपके लिए ज़रूरी है इसे इम्प्लीमेंट कर पाने में। आपको इम्प्लीमेंट करने के बाद इसे अपने हिसाब से कस्टमाइज़ करना है। आप बिल्कुल इसे प्रोडक्शन मोड में ये जो कॉन्सेप्ट मैंने लगाया है उसे मत यूज़ कर लीजिएगा डेटाबेस में डेटा डालने का, बट हाँ जो मैंने बताया है इसको इस्तेमाल करके आप डेफिनेटली इस payment gateway को अपने वेबसाइट में इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा ये वीडियो लेक्चर कैसा लगा। आप लोगों का फीडबैक मेरे लिए बहुत ज़रूरी है, उससे मुझे कॉन्फिडेंस मिलता है और मैं और भी वीडियोस बनाने के लिए अपने आप को प्रोत्साहित कर पाता हूँ। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।